जय श्री राम, जय हनुमान। ओम श्री हनुमंते नमः। हनुमान जी का आशीर्वाद सदा आप पर बना रहे। हनुमान जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में सुख समृद्धि सौभाग्य बढ़े, आपका कल्याण हो। निश्चय प्रेम प्रतीत ते विनय करे सम्मान, तेहि के कारण सकल शुभ सिद्ध करे हनुमान। हनुमान जी आपको भाग्यशाली बनाए, संकट से रक्षा करो। हे महावीर हनुमान, संकट मोचन कृपा निधान। जय हनुमान, जय जय हनुमान। तुला राशि वालों, शनिवार का दिन, आषाढ़ माह कृष्ण पक्ष की द्वितीया तिथि। आज उत्तराषाढ़ा नक्षत्र इंद्र योग में आपकी राशि तुला पर बृहस्पति और सूर्य का प्रभाव है। चंद्रमा की छाया है, शनि शुक्र राहु की दृष्टि है। आज दिन आपके लिए बहुत सारे परिवर्तन लेकर आने वाला है। जहां कई क्षेत्रों में आपको खुशियां मिलेगी, वहीं आपके जीवन में कई महत्वपूर्ण बदलाव आएंगे। ये समय आपके भाग्य सौभाग्य को बदलेगा, आपके जीवन में सफलता कामयाबी का अच्छा योग बनाएगा। सुखद परिणाम लेकर आज आपकी राशि तुला पर सूर्य और बृहस्पति का गोचर आपके जीवन में खुशी और आपको भाग्यशाली बनाएगा, क्योंकि आज सूर्य का गोचर आपकी राशि तुला के भाग्य स्थान में है। वहीं बृहस्पति पंचम भाव में गोचर कर रहा है। सूर्य और बृहस्पति का प्रभाव आपके जीवन में बड़ा बदलाव ला रहा है। आपके कार्य क्षेत्र में सफलता का योग बना रहा है, वहीं नौकरी व्यापार में भरपूर लाभ दे रहा है। उन्नति का अवसर, तरक्की का सुख, समृद्धि और धन तुला राशि वालों के लिए आज इंद्र योग उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में प्राप्त होने वाला है। पर आज नौ बजकर पचपन मिनट पर जब चंद्रमा आपकी राशि तुला के तृतीय भाव से चतुर्थ भाव में गोचर करेगा, शनि के साथ जब चंद्रमा का गोचर होगा उस समय विष योग बनेगा। चंद्रमा सुख स्थान में बैठा है। सुख स्थान में जब शनि और चंद्रमा का एक साथ गोचर होगा उस समय आपके जीवन में थोड़ी सावधानी रखने की आवश्यकता होगी, क्योंकि आपकी राशि तुला पर इस समय शनि की अरहिया चल रही है। साथ में चंद्रमा का आना शनि के साथ आपके लिए विषयोग बनाएगा। ऐसे समय में आप थोड़ा सावधान रहें। तुला राशि वालों, हम आपको उपाय बताएंगे, उस उपाय को आप करके देखें, आपके जीवन में बड़ा लाभ होगा। आज उत्तराषाढ़ा नक्षत्र है, इंद्र योग है, बृहस्पति और सूर्य का प्रभाव है, शनि शुक्र राहु की दृष्टि है और चंद्रमा की छाया है।
शनि के ऊपर चंद्रमा की छाया जब आएगी तो आपके जीवन में थोड़ा खर्च बढ़ेगा, आपके जीवन में थोड़ा हलचल होगा। लेकिन आप छोटा सा उपाय करें, एक सफ़ेद कपड़े में थोड़ा सा तिल रखकर उस कपड़े को बांध लें और किसी पीपल पेड़ में जाकर अपनी मनोकामना बोलते हुए उस कपड़े को पीपल के वृक्ष में टांग दें। ऐसा करने से आज आपके लिए सुंदर योग बनेगा, जो सफलता देगा, कामयाबी देगा, उन्नति देगा, समृद्धि देगा। क्योंकि राहु और बुध जो अष्टम भाव में बैठा है, आपके जीवन में आपको शत्रु से बचा रहा है, आपके जीवन की परेशानी को कम कर रहा है, आपके जीवन में लाभ का योग बना रहा है, जीवन की उलझनों को समाप्त कर रहा है। ऐसे में आज ये छोटा सा उपाय आपके भाग्य को बदलेगा, आपके जीवन में लाभ का योग बनाएगा। अगर आप ऐसा करेंगे तो मनवांछित सफलता मिलेगी, जीवन में सुख बढ़ेगा, नौकरी व्यापार में उन्नति होगी। आज का दिन आपके लिए लाभकारी बनेगा। तुला राशि वालों, आज मंगल के साथ शुक्र का गोचर दसवें भाव में हो रहा है। शुक्र की दृष्टि है मंगल के साथ शुक्र का गोचर। आज आप बहुत साहसी और कर्मयोगी होंगे। एक नई संभावना आपके जीवन में दिखाई देगी। अपने कर्म पर विश्वास करते हुए जीवन में आप आगे बढ़ेंगे, आपके प्रयास सफल होंगे, धन का लाभ होगा, आपके जीवन में समृद्धि और सौभाग्य की वृद्धि होगी। जो उपाय हम बताए हैं उस उपाय को आप करें तो बड़ा लाभदायक योग बनेगा, शुभ समाचार मिलेगा। आज दसवें घर का जो मंगल है कार्य क्षेत्र में सफलता दे रहा है और पंचम भाव का जो बृहस्पति है जिसकी दृष्टि लाभ स्थान पर है, आपके जीवन में निश्चित ही लाभ देने वाला है। तो आपके सुनहरे अवसर आपको प्राप्त हो रहे हैं। आपके जीवन में ये समय बड़ा बदलाव लेकर आ रहा है। अगर सोच समझकर काम करें तो बड़ा लाभ होगा। समय शुभ है, बृहस्पति की स्थिति अच्छी है, सूर्य की स्थिति अच्छी है, वहीं बुध और राहु की स्थिति भी बहुत अच्छी है। लेकिन चंद्रमा के साथ शनि का आना आपके जीवन में थोड़ा हलचल मचा रहा है, तो उसे शांत करने के लिए आप आज हनुमान जी का दर्शन करें, हनुमान जी की पूजा करें। शनिवार का दिन है, पीपल के पेड़ के नीचे दीपक जलाएं और सफ़ेद कपड़े में थोड़ा तिल बांधकर उसे पीपल के पेड़ पर लटका दें अपनी मनोकामना को बोलते हुए, तो आपके जीवन में शुभ योग बनेगा जो आपको सफलता, कामयाबी, धन और समृद्धि देगा। तुला राशि वालों के लिए आज शनिवार का दिन भाग्य बहुत अच्छा है। जीवन में सुख, धन और आपकी महत्वाकांक्षा की पूर्ति। आज अपने इरादों को आप अपने परिश्रम से कामयाबी और सफलता देंगे, उन्नति करेंगे। एक नई ऊर्जा आपको उत्साहित करेगी। कार्य क्षेत्र में सफलता और कामयाबी का योग। आज आपके लिए ब्रह्म मुहूर्त चार बजकर पच्चीस मिनट सुबह आरंभ होगा। त्रिपुष्कर योग पाँच बजकर पच्चीस मिनट से छः बजकर ग्यारह मिनट तक। साथ ही विजय मुहूर्त दो बजकर चौवालीस मिनट से तीन बजकर उनचालीस मिनट और अमृतकाल रात आठ बजकर बयालीस मिनट से दस बजकर दस मिनट तक। इस दौरान बृहस्पति और सूर्य का प्रभाव, शनि शुक्र राहु की दृष्टि और चंद्रमा की छाया आपके जीवन में खुशी, उत्साह, जोश और सुखों को बढ़ा रहा है। खुशियों की सौगात लेकर आ रहा है। हर मुश्किल का समाधान देगा, एक नई पहचान देगा, सफलता देगा, कामयाबी देगा, धन देगा, सुख देगा, शांति देगा। अपने अधूरे सपनों को आज आप पूरा कर सकते हैं। जीवन में उन्नति, तरक्की, समृद्धि, धन का सुंदर योग है, क्योंकि भाग्य स्थान में बैठा सूर्य आपके जीवन में आपको भाग्यशाली बना रहा है। तुला राशि वालों, आज शनिवार का दिन है। आषाढ़ माह कृष्ण पक्ष की द्वितीया तिथि है। इंद्र योग उत्तराषाढ़ा नक्षत्र है। आज का राहु काल आठ बजकर पचपन मिनट से दस बजकर उनचालीस मिनट तक। राहु काल के दौरान किसी भी शुभ काम का श्री गणेश ना करें। दिन की शुरुआत पूरब दिशा की तरफ से ना करें। आपके लिए लकी कलर व्हाइट होगा, लकी नंबर वन होगा। तो आज दिन आपके लिए बहुत कुछ लेकर आया है। भाग्य का साथ, किस्मत के सितारे बुलंद हैं जो बड़ी कामयाबी, सफलता और खुशखबरी देगा। सिर्फ आपको शनि और चंद्रमा का जब मिलन होगा उस समय आपके जीवन में थोड़ा हलचल होगा। आप हमारे बताए हुए उपाय को करके देखें, आपके जीवन में बहुत लाभ होगा।
आप भाग्यशाली बनेंगे, सफलता कामयाबी पाएंगे, जीवन में सुख धन मिलेगा। तो आज आप हनुमान जी का दर्शन करें, पीपल के वृक्ष के नीचे दीपक जलाएं और हमारे बताए हुए उपाय को करें, आपके जीवन में बड़ा लाभ हासिल होगा। तो तुला राशि वालों, ग्रहों पर आधारित अपने राशिफल के लिए राशिफल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में किसी भी देवी देवता का नाम लिखें। सौभाग्य धन भाग्य आज आपका चमकेगा, जीवन में शुभ समय आरंभ हो गया है जो आपके जीवन में उन्नति देगा, तरक्की देगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे इसी राशिफल कार्यक्रम में। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दें। आपका दिन शुभ हो। जय श्री राम, जय हनुमान। संकट से रक्षा करो हे महावीर हनुमान, संकट मोचन कृपा निधान। जय हनुमान, जय जय हनुमान।